दोस्तों अगर आप भी rinku singh, ईशान किशन और suryakumar yadav को अच्छा बल्लेबाज मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांचवें T20 मुकाबले में suryakumar yadav ने जड़ा शतक तो rinku singh और ईशान किशन ने मिलकर अंतिम ओवर में 4 छक्के जड़कर ऐसे पलटा हारा हुआ मुकाबला की देखकर पूरे भारत देश के उड़ गए होश। तो दोस्तों आखिरकार भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांचवें T20 match की पूरी हाईलाइट आपको वीडियो में दिखाएंगे, तो बने रहिएगा अंत तक। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि rohit sharma, rinku singh, suryakumar yadav और ईशान किशन में से कौन अच्छा बल्लेबाज है? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। आप सभी तो जानते हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर पांचवा T20 मुकाबला शुरू हुआ, जहां इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलियाई टीम के कप्तान मैथ्यू वेड ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और यह फैसला उनका बिल्कुल सही साबित हुआ, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 237 रन बना डाले थे और 238 रन का लक्ष्य टीम इंडिया के आगे रखा। इस दौरान ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जब पारी की शुरुआत करने के लिए ट्रेविस हेड और जोस फिलिपी उतरे तो इस बीच ट्रेविस हेड के बल्ले से जहां 72 रन की पारी देखने के लिए मिली, तो वहीं जोस फिलिप ने 38 रन जड़कर इस मुकाबले में पहले विकेट के लिए शतकीय साझेदारी कर दी थी। हालांकि इन दोनों बल्लेबाजों के आउट हो जाने के बाद मुश्किल से बल्लेबाजी पर फिर उतरे बेन मैकडरमोट और एरोन हार्डी, जहां इन दोनों बल्लेबाजों ने भी भारतीय गेंदबाजों की जमकर परीक्षा ली। इस दौरान रवि बिश्नोई ने बेन मैकडरमोट को तो 73 रन पर चलता कर दिया था, लेकिन एरोन हार्डी ने फिर भी यहां पर 24 रन की पारी खेली और फिर टिम डेविड के बल्ले से जहां 10 रन देखने के लिए मिले, मैट शॉर्ट के बल्ले से जहां 22 रन की पारी निकली, तो मैथ्यू वेड ने भी 6 रन जड़कर इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया की टीम को मजबूती दिलाई और ऑस्ट्रेलिया की टीम को 237 रन तक पहुंचाया। इस दौरान भारत की तरफ से सबसे ज्यादा 3 विकेट रवि बिश्नोई के नाम रहे तो एक एक विकेट मुकेश कुमार और दीपक चाहर को मिला। अब दोस्तों बारी थी भारतीय बल्लेबाजों की इस मैदान पर कुछ कर दिखाने की और मैच अपने नाम करने की। हालांकि शुरुआत तो टीम इंडिया की अच्छी नहीं रही, क्योंकि जब यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ ने पारी की शुरुआत की तो दोनों बल्लेबाज यहां अच्छी साझेदारी कर नहीं पाए। इस दौरान भारत को पहला बड़ा झटका 33 रन के कुल स्कोर पर लगा और इस बीच यशस्वी जायसवाल मात्र 25 रन बनाकर आउट हुए, तो वहीं उनके आउट हो जाने के तुरंत बाद अगले ही ओवर में जेसन बेरेनड्रॉफ ने ऋतुराज गायकवाड़ को फंसा लिया और वो भी बस 13 रन ही बना पाए। अब भारतीय टीम के दो बड़े विकेट गिर जाने के बाद टीम इंडिया पर लगातार दबाव बढ़ता चला जा रहा था। इस दौरान कप्तान suryakumar yadav और श्रेयस अय्यर ने पारी को संभालने की कोशिश तो की, लेकिन अय्यर एक बार फिर से अच्छा प्रदर्शन कर नहीं पाए और मात्र 14 रन बनाकर ही आउट हो गए।
और अय्यर के आउट हो जाने के बाद मैदान पर उतरे ईशान किशन, जहां ईशान किशन और suryakumar yadav ने पारी को संभाला और इस दौरान दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाना शुरू किया। एक तरफ जहां suryakumar yadav के बल्ले से छक्के चौकों की बरसात देखने के लिए मिल रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ ईशान किशन बस उनका साथ निभाने पर पहले ध्यान दे रहे थे। और देखते ही देखते suryakumar yadav ने पहले अपना अर्धशतक मात्र 22 गेंदों में पूरा किया और फिर अपना शतक उन्होंने मात्र 58 गेंदों में पूरा करके वो टीम इंडिया के स्कोर को बेहद ही नजदीक लेकर पहुंच गए थे। ऐसा लग रहा था कि अब तो suryakumar yadav ही मैच जिता देंगे, लेकिन दोस्तों किसी को क्या ही पता था कि अगले पल suryakumar yadav का विकेट गिरने वाला है और वो अपना शतक जड़कर 108 रन की पारी खेल आउट हुए और यहां suryakumar yadav के रूप में भारतीय टीम को चौथा बड़ा झटका लगा। अब कप्तान आउट हो चुके थे और मैदान पर बस आना एक ही बल्लेबाज का बाकी था जो मैच को जिताने का पूरा दम रखता था, और वो थे rinku singh. जहां rinku singh ने आते से ही पहली गेंद पर छक्का जड़कर बता दिया कि वो ऑस्ट्रेलिया की टीम से यहां अपना बदला पूरा करने आए हैं, ना कि हारने के लिए उतरे हैं। और दोस्तों इस बीच rinku singh और ईशान किशन ने मिलकर टीम को अंतिम ओवर तक पहुंचा दिया, जहां भारत को अंतिम 6 गेंदों में जीतने के लिए 27 रनों की दरकार थी और ऑस्ट्रेलिया कप्तान मैथ्यू वेड अंतिम ओवर में गेंदबाजी के लिए एरोन हार्डी को भेजते हैं। इस दौरान पहली गेंद जब ईशान किशन सामना कर रहे होते हैं तो वो सामने की तरफ चौका बटोर लेते हैं। भारत को अब 5 गेंदों में 23 रन चाहिए थे। ईशान किशन ने दूसरी गेंद पर डीप कवर्स की तरफ 2 रन बटोर लिए और तीसरी गेंद पर ईशान किशन के बल्ले से छक्का निकला और चौथी गेंद पर ईशान किशन ने एक और छक्का लगा दिया। अब दोस्तों यहां पर 2 गेंदें बची हुई थी, भारत को जीतने के लिए 9 रन की जरूरत थी। अब 1 रन भागकर ईशान किशन ने पूरी जिम्मेदारी rinku singh को सौंप दी थी। हर कोई यही सोच रहा था कि भारतीय टीम इस मैच को हार चुकी है क्योंकि अब एक गेंद पर 8 रन चाहिए थे और यहां पर rinku singh जब स्ट्राइक पर होते हैं तो इस दौरान एरोन हार्डी गलती से नो बॉल फेंक देते हैं, जिस पर rinku singh ने शानदार छक्का जड़ दिया था। और दोस्तों फिर अंतिम एक गेंद जो बचती है उसमें भारत को जीतने के लिए मात्र 1 रन चाहिए था और rinku singh ने उस गेंद पर भी छक्का जड़कर भारतीय टीम को जीत दिला दी। और इसी के साथ भारत ने पांचवा T20 मुकाबला भी अपने नाम किया। बाकी दोस्तों इस मुकाबले में जहां rinku singh ने 31 रन बनाए तो ईशान किशन ने 45 रन की पारी खेली, जिसके चलते भारतीय टीम मैच जीत पाई। बाकी हम आपको बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांचवें T20 मुकाबले का यह इंटर स्क्वाड और अभ्यास सत्र का मुकाबला जिसमें भारतीय टीम की जीत हुई। बाकी अब आप सभी की क्या राय है rinku singh, ईशान किशन और suryakumar yadav की बल्लेबाजी को देख लेने के बाद, और आप इनकी बल्लेबाजी को 10 में से कितने नंबर दोगे, अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।